महाराश्ट्र दिविच बीड जिले दे पाडल शिंगी पिंट दिविच मारूती बजगुटे ने एवड़ा खुब बढवाया है इत्थे मेरे कोल साड़े बारा एकड़ खेत ने अते इत्थे गर्मिया विच पाणी दी लोड हुन दी है साड़े बीड जिले विच हमेशा सोक कारेंद है इसलिए छोटा तलाब बनों दी था मैं एक वड़ा खूब नों दा फैसला किता जिस विच एनना पाणी कठा किता ज जा सके इस खूदा डायमेटर 202 फुट है ते एक ताली फुट डूंग है इस विच दस करोड लीटर पाणी है जिकर दो तिन साल सोका रहेंद है तावी मेरी जमीन नूं तिन साल तक पाणी मिलता रहेगा खूब पुटन तो बाद जो मिटी निकली उस दाउना ने की किता कोल ही हाईवे बन रहा सी इसले जदो मैं तलाब दी था खूब बनोन दा फैसला किता ता ए मैंनू तै करना सी कि खुदाई तो बाद निकलें चीजां दा नबेडा मैं ठीक तरह कर सका मैं लाल मिटी आते काला पत्थर सडक बना रहे आयारबी दे लोकानू दे दिता आते जो कुछ बचया उस दी वर्तों एक बेस्मेंट दी उसारी विच किती खूब उठ दे समें तिन पोकलें मशीन ना आते दस वाना दा इस्तेमाल किता गया जिदो काम चल रहे आ सी ता कुछ लोग आके ए देख दे सी ओ पुछ दे सी कि ए मैं क्यों कर रहां उस वेले उनानू समझ नहीं होंदा सी पर ओ केंदे सी कि ए एक नुवेकली पहल है बजगुटे दे मुताबिक उनाने इस खून नू बढ़ां दे ले डेड़ क्रोड रुपे खर्चे ले मेरा व्याहा वेच टेंट लगांदा भी कारोबार है अते जो जमीन हाईवे वेच गई उस दे लेवी कुछ मौबजा मिला सी बजगुटे दे मुताबिक जदो उनानों होर पैसे दी जुरूरत पई ता उनाने अपनी पतनी दे गयाने वी वेच दिते एक खुब बढ़ां तो पेला बजगुडे खुशक जमीन दे किसान सी बीड जिले नूं कंकालेश्वर मंदर खजाना बावडी वरियां थामा दे ले जाने जान दा है उन एक खुबी बीड जिले दी पछान बढ़ गया है परहुन ओजी ही जमीन दे मालिक बाणगे ने जिसते सिंजाई हो सक दिया है पहला ए सारी जमीन सुकी से परहुन साड़े कोल पानी है मैं होर फसलाई भी बीच जांगा मैं आठ एकरदी जमीन ते मसम्मीदी खेती किती है उन मेरे खेत नूँ पूरा साल पानी मिलेगा पानी तो बिना कोई भी किसान गर्मीदी फसल नहीं बीच दा बारिश दा कोई पर उसा नहीं है जिकर सांजे तोरते भी अजहे खूँ बनाये जान तो लगातार किसाना नूँ पानीदी सप्लाई मिल दी रेगी तो किसाना नूँ खुदकुशी भी नहीं करनी पाएगी